गोंदिया और भंडारा दोनों जिलों में नगर निकायों का विकास कार्य पिछले पाँच साल से ठप है। इस बीच सांसद प्रफुल्ल पटेल ने शहर के विकास कार्यों में तेजी लाने का वादा किया था। इसके बाद शहरी विकास मंत्रालय के साथ अनुवर्ती कार्रवाई करते हुए दोनों जिलों में नगर निकायों को और अधिक धनराशि उपलब्ध कराने के सुझाव दिए गए। नतीजन शहरी विकास मंत्रालय ने रुपए का एक कोष मंजूर किया है। इस फंड का इस्तेमाल शहर के विशेष कार्य समिति कई सड़कों के निर्माण कार्य को पूरा करने में किया जाएगा। इसके लिए भंडारा जिले के लोगों ने प्रफुल्ल पटेल का शुक्रिया अदा किया है। भंडारा जिले में सभी नगर परिषदों और नगर पंचायतों के विकास कार्यों में तेजी लाने के लिए सांसद प्रफुल्ल पटेल ने कोरोना संक्रमण खत्म होते ही राज्य सरकार से बात की। उन्होंने शहरी विकास मंत्रालय से संपर्क किया और भंडारा जिले की नगर पंचायतों और नगर परिषदों से अधिक से अधिक धनराशि उपलब्ध कराने का अनुरोध किया। तदनुसार शहरी विकास मंत्रालय ने रुपए का एक कोष मंजूर किया है। विशेष योजना के तहत पवनी नगर परिषद के लिए 20 लाख रुपए और भंडारा नगर परिषद के लिए चौंतीस लाख साठ हजार रुपए की राशि स्वीकृत की गई है। इसी प्रकार विशेष सड़क अनुदान मद में भंडारा नगर परिषद को तीन करोड़ उन्यासी लाख एवं एक करोड़ चौबीस लाख, पवनी नगर परिषद के लिए चालीस लाख, तुमसर नगर परिषद के लिए पैंसठ लाख और साकोली नगर परिषद के लिए पैंसठ लाख बीस हजार की राशि का आवंटन किया है। बीस लाख रुपए मंजूर किए गए हैं। गोंदिया जिले की दोनों नगर परिषदों को विशेष एवं विशेष सड़क अनुदान योजनाओं के तहत सात करोड़ सैंतीस लाख अस्सी हजार रुपए की राशि स्वीकृत की गई है। यह सांसद प्रफुल्ल पटेल के प्रयास का परिणाम है। इससे भंडारा जिले के पवनी, तुमसर, साकोली और भंडारा के विकास कार्यों को गति मिलेगी। उल्लेखनीय है कि पूर्व विधायक राजेंद्र जैन और स्थानीय राकंपा नेताओं ने भंडारा जिले में शहर के विकास कार्यों के लिए सांसद प्रफुल्ल पटेल का ध्यान अपनी ओर खींचा था। गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।